हरे कृष्णा, आप सबका एक बार फिर हृदय से स्वागत है। नदी के पास एक हिरनी प्रसव पीड़ा में खड़ी थी। अभी उसकी प्रसव पीड़ा खत्म भी नहीं हुई थी कि उसने देखा बिजली कड़कने लगी। हिरनी के बाईं ओर एक शिकारी उस पे तीर ताने खड़ा था और दाईं ओर एक बाघ उसको शिकार करने, और बिजली से जंगल में आग लग गई। हिरनी सोच में थी, ना जाने क्या होगा, उसका बच्चा बच पाएगा कि नहीं। क्या जंगल की आग सब नष्ट कर देगी? क्या शिकारी का तीर सही निशाने पर लग जाएगा? हिरनी क्या करे? अचानक बिजली फिर से कड़की और बिजली लगने से शिकारी की आंख चली गई और जो तीर हाथ में था वो हाथ से छूटकर सीधा बाघ को लग गया। हिरनी ने एक सुंदर बच्चे को जन्म दिया। सारी नकारात्मक शक्तियां उसका कुछ भी बिगाड़ नहीं पाई, क्योंकि हिरनी का पूरा ध्यान अपने बच्चे के होने पे था और उसकी सुरक्षा में। भगवान ने आशीर्वाद दिया और सारे कष्ट हर लिए। इसी तरह हम भी कई बार जीवन में नकारात्मक शक्तियों से घिर जाते हैं, कठिनाइयों से घिर जाते हैं। उस समय हमें हिम्मत रखनी चाहिए और भगवान पर पूरा विश्वास। भगवान ही हमें कष्ट, दुख और चिंता से बचा सकते हैं। गीता में भगवान द्वारा कहे गए वचनों को जीवन का आधार बनाएं और श्री भगवान के चरण कमलों पर समर्पित हो जाएं और उसी को अपने जीवन का लक्ष्य बनाएं। सर्वम श्री कृष्ण अर्पणम।